हेलो फ्रेंज इस लेक्टर में हम क्लाश प्रेंज मैंस एंसी यार्टी चैप्टर शीप स्ट्रेंगल्स एक्टरसाइज 6.5 है प्रॉब्लेम नंबर 10 दिसक्स करेंगे प्रोल्म में अ यह तो क्या दिया का रहा है । इस प्रॉब्लम में यहों और सी पॉइंट पर एक फूटा है मान लिए ठीक है या खील से उसे उहां टाइट कर दी जाती है तो वायर की लेंस दीविए 24 मीटर वहीं आपकी पॉल की लेंस दीविए 18 मीटर तो कितने दूर पर ये फूटा बांबना होगा और स्टेक जो बोला जा रहा है ठीक है तो बी इसी ही लेंट करने है तो अबी जो है हमारी पॉल की लेंथ होई लेंथ और पॉल लेंथ और पॉल लेंथ और पॉल अबी इकवल टू 18 मीटर दिये हुए है ठीक है और वहीं लेंथ और वायर लेंथ और वायर यह हमारा एसी हो गया एसी इकवल टू 24 मीटर अब देखें अगर देखें तो हमारा एंगल बी जो हुआ है बी एंगल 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 यह 90 डिग्री है ठीक है इंटर एंगल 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 बी 90 डिग्री तो यूजिंग पाइथागूर हुआ थी ओर हम बोल सकते हैं इकवल टू परपेंडिकुलर की स्कॉइर प्लस बेज की स्कॉइर तो हम बोल सकते हैं एक्वल टू AB square प्लस BC square ठीक है? बाइ पार्थागोरस थियोरों पार्थागोरस थियोरों हमें BC find करनी है तो देखें BC square आपकी हो रहेगी AC square minus AB square ठीक है? value substitute कर लेंगे तो BC square equal to AC की square means AC हमारी 24 है 24 की square minus AB square और AB हमारी 18 की square हो जाएगे यह हमारी हो जाएगे 576 minus 324 ठीक है? दो की 252 के बराबर हो भी है ठीक है? तो BC हमारी जो है BC equal to under root 252 252 को अलिक है 6 into 6 into 7 ठीक है? देरफोर BC equal to 6 under root 7 यह हो जाएगा हमारा? चल्यें length, required length, distance जो है BC hence hence required distance distance BC equal to 6 under root 7 meter यही आंसर हो गया हमारा ओके फ्रेंट्स तो इस लिक्टिर में ने question number 10 के solution discuss किये बाकी questions के solution के लिए आप हमारे playlist विजिट करें playlist की link आपको इस वेडियो के description box में मिल जाएगी ओके फ्रेंट्स थेंट्यू